दोस्तों, कच्चा प्याज खाने वाले देख लो, ये वीडियो कहीं देर ना हो जाए। मित्रों, आज का विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को शुरू से अंत तक अवश्य देखें, क्योंकि इसमें जो ज्ञान और जानकारी मिलेगी उसकी कोई कीमत नहीं है और कोई अन्य आपको यह नहीं बताएगा। आज हम इस वीडियो में कच्चे प्याज के सेवन के फायदे बताएंगे और इससे जुड़े रहस्यों का भयंकर खुलासा करेंगे। साथ ही यह भी बताएंगे कि कच्चा प्याज खाने का सही तरीका क्या है। यदि आप हमारे द्वारा दी गई महत्वपूर्ण जानकारी से प्याज का सही इस्तेमाल करने के तरीकों को अपनाते हैं और अपने आहार में शामिल करते हैं तो आपको कई समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है और आप हमेशा कई बीमारियों से दूर रह सकते हैं। अगर आप इस जानकारी का लाभ नहीं उठाते तो बाद में आपको अफसोस हो सकता है, इसलिए कृपया कच्चे प्याज की इस जानकारी को अवश्य जानें, क्योंकि इसके पोषक तत्वों की कमी से भयंकर परिणाम हो सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि एक बार कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली, जय बागेश्वर धाम सरकार अवश्य लिखें, ताकि बागेश्वर धाम बालाजी की कृपा आप पर और हम पर सदा बनी रहे। यदि आपको हमारी प्राचीन आयुर्वेदिक जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और हमें और भी ऐसी प्राचीन आयुर्वेदिक वीडियो बनाने का प्रोत्साहन मिलता है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन का ऑप्शन अवश्य चुनें, ताकि हमारी नई वीडियो की सूचना आपको मिल सके। प्याज हर घर में सबसे ज्यादा खाई जाने वाली सब्जियों में से एक है, चाहे शाकाहारी खाना हो या मांसाहारी। हर प्रकार के भोजन में प्याज का इस्तेमाल किया जाता है। सब्जी में प्याज डालने से उसका स्वाद बढ़ जाता है और इसके खाने से कई बेहतरीन फायदे होते हैं। खाना बनाते समय प्याज का तड़का लगाने से खाने का स्वाद बढ़ जाता है। हालांकि प्याज काटते समय आंखों में पानी आता है, लेकिन इसके फायदों का मुकाबला कोई नहीं कर सकता। गर्मियों में प्याज खाने से लू नहीं लगती है। यह न केवल लू से बचाता है, बल्कि डायबिटीज और कैंसर जैसी बीमारियों से भी रक्षा करता है। इस वीडियो में हम प्याज के सभी आयुर्वेदिक गुणों के बारे में विस्तार से बताएंगे। साथ ही प्याज खाने के तरीके और इसके नुकसान भी बताएंगे। अगर आप हार्ट से जुड़ी गंभीर समस्याओं के खतरे को कम करना चाहते हैं तो कच्चा प्याज जरूर खाएं। अपने सलाद में दूसरी सब्जियों के साथ प्याज को भरपूर मात्रा में शामिल करें। इससे हार्ट अटैक का खतरा कम होता है। कई शोधों में बताया गया है कि हृदय से जुड़ी बीमारियों में प्याज बेहद फायदेमंद होता है। दरअसल प्याज आपके रक्त को पतला करता है और हार्ट अटैक के खतरे को कम करता है। इसके अलावा प्याज ब्लड शुगर के खतरे को भी कम करता है। दोस्तों, प्याज में मौजूद सल्फर यौगिक रक्त शर्करा को कम करने में मदद करते हैं। इसके अलावा कच्चा प्याज पुरानी से पुरानी पाचन संबंधी बीमारियों को ठीक कर सकता है और हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने के लिए आवश्यक तत्व प्रदान करता है। कच्चे प्याज में फाइटोकेमिकल्स होते हैं जो शरीर में विटामिन सी को बढ़ाने का काम करते हैं और स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली बनाए रखते हैं, जिससे आप बैक्टीरिया और वायरस संक्रमण से बच सकते हैं। जब आप प्याज का सेवन करते हैं तो आपके शरीर में विटामिन सी की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत होती है। विटामिन सी आपके प्रतिरक्षा प्रणाली को विषाक्त पदार्थों और विभिन्न प्रकार के हानिकारक तत्वों से बचाता है। अन्य बाहरी हानिकारक तत्व बीमारी का कारण बन सकते हैं, लेकिन प्याज का सेवन एक मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली बनाने में मदद करता है। प्याज के औषधीय गुण पाचन तंत्र के लिए भी फायदेमंद होते हैं। पके हुए प्याज में फाइबर की मात्रा अधिक होती है, जिससे एसिडिटी और गैस जैसी समस्याएं दूर होती हैं और कब्ज की समस्या नहीं होती। प्याज में पाया जाने वाला यह फाइबर इनुलिन कहलाता है, जो आपके शरीर के अच्छे बैक्टीरिया को पनपने में मदद करता है ताकि आप सही ढंग से काम कर सकें। इनुलिन दस्त जैसी समस्या में भी काफी लाभदायक साबित हो सकता है। प्याज में पाए जाने वाले फाइटोकेमिकल्स सिगरेट से होने वाले दुष्प्रभावों को कम करने में भी मदद कर सकते हैं। प्याज में प्राकृतिक प्रोबायोटिक्स होते हैं जो कब्ज को दूर करने में मदद करते हैं और पेट में दर्द और पेट में कीड़े जैसी समस्याओं से राहत दिलाते हैं। कच्चा प्याज डायबिटीज से भी बचाव करता है, क्योंकि इसमें क्रोमियम पाया जाता है जो शुगर को कंट्रोल करने के साथ ही ब्लड सर्कुलेशन को भी ठीक रखता है। इससे आपकी मांसपेशियों और शरीर को धीरे-धीरे ग्लूकोज मिलता रहता है और प्याज शरीर में ब्लड को जमने से रोकने का काम करता है, जिससे हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। दोस्तों, यह प्राकृतिक रूप से आपके खून को पतला करता है। इसके साथ ही डाइट में प्याज शामिल करने से शरीर का कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कंट्रोल में रहता है। दोस्तों, ज्यादातर लोगों को यह नहीं मालूम कि प्याज में एंटी कैंसर गुण पाए जाते हैं जो आपको कैंसर से सुरक्षित रखने में मदद करते हैं। मित्रों, रोजाना कच्चा प्याज खाने से कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकने में मदद मिलती है और कई अध्ययनों में भी कैंसर के लिए कच्चे प्याज को फायदेमंद बताया गया है। और मित्रों, यदि आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है तो रोजाना एक कच्चा प्याज खाने की आदत डाल लें। इससे न सिर्फ ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा बल्कि दिल से जुड़ी बीमारियों का खतरा भी कम होगा। सिर्फ एक प्याज में 25 पॉइंट मिलीग्राम कैल्शियम होता है। कैल्शियम मजबूत हड्डियों के लिए जरूरी है, इसलिए अपने सलाद में उपयोग करके आप बेहतर हड्डी स्वास्थ्य का निर्माण कर सकते हैं। और मित्रों, गर्मियों में आंखों में सूखापन आना बहुत आम है, लेकिन प्याज में मौजूद सेलेनियम विटामिन ई के उत्पादन में मदद करता है, जो बदले में इस दर्दनाक आंखों की समस्या से बचाए रखता है। और आपको बता दें कि वास्तव में आई ड्रॉप्स में प्याज के रस का अर्क भी मिलाया जाता है। शायद आप इस पर यकीन न करें, क्योंकि हम में से ज्यादातर लोग इसलिए कच्चा प्याज नहीं खाते क्योंकि इसे खाने से मुंह से बदबू आने लगती है। लेकिन सच्चाई यह है, प्याज आपके मुंह के स्वास्थ्य को बनाए रखने में मददगार है। इसमें विटामिन सी सामग्री इसके लिए जिम्मेदार है। और दोस्तों, यदि आपके पार्टनर को इरेक्टाइल डिसफंक्शन की समस्या है तो उन्हें हर रोज प्याज खाने को दें, क्योंकि इसमें मौजूद खास तत्व पुरुषों की इस समस्या को दूर करने में मदद करते हैं। यह पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन के स्तर को बढ़ाने में भी मदद करता है। दोस्तों, प्याज विटामिन ए, सी और के पाया जाता है और यह आपकी त्वचा के लिए आपको इन्हीं की जरूरत होती है। यह विटामिन न केवल आपको टैनिंग से छुटकारा दिलाने में मदद करते हैं, बल्कि आपको हानिकारक यूवी किरणों से भी बचाते हैं। और क्या आप जानते हैं कि अगर आप अपने फेस पैक में प्याज के रस को शामिल करते हैं तो यह आपको कोमल त्वचा देने के साथ ही मुंहासे से भी मुक्ति दिलाता है। दोस्तों, आयुर्वेदिक हेयर प्रोडक्ट बालों की ग्रोथ के लिए प्याज के रस का उपयोग करते हैं। इसके अलावा इसके जीवाणुरोधी गुणों के कारण प्याज आपकी स्काई एल्प से रूसी और जू को दूर रखने में मदद करता है। मित्रों, प्याज में विटामिन सी एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है और हमारे घाव भरने में मदद करता है और कोलेजन उत्पादन को बढ़ावा देता है और मेटाबॉलिज्म में सहायक मस्तिष्क के कार्यों को बेहतर बनाने में मदद करता है। और दोस्तों, प्याज में फोलेट यानी विटामिन बीना गर्भावस्था में महत्वपूर्ण है। यह नई कोशिकाओं के निर्माण में मदद करता है। इसमें पाया जाने वाला पोटेशियम रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करता है और हमारे हृदय स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है। और प्याज में मैंगनीज पाया जाता है जो हमारे हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण और हमारे मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। और प्याज में क्वेरसेटिन फ्लेवोनॉइड पाया जाता है जो सूजन को कम करने, एलर्जी के लक्षणों को नियंत्रित करने और हृदय स्वास्थ्य को बढ़ावा देने में मदद करता है। प्याज में सल्फर यौगिक होता है और इनमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण होते हैं जो संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं। पाचन स्वास्थ्य को सुधारने में सहायक अच्छे बैक्टीरिया को बढ़ावा देते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि किन बीमारियों में मेन प्याज बहुत ही उपयोगी माना गया है। दोस्तों, प्याज में मौजूद क्वेरसेटिन और सल्फर यौगिक हृदय की धमनियों को साफ रखते हैं, रक्तचाप को नियंत्रित करते हैं और खराब कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करते हैं। आपको बता दें कि नियमित रूप से प्याज खाने से हृदयाघात और स्ट्रोक का खतरा कम हो सकता है। और प्याज के सल्फर यौगिक और फ्लेवोनॉइड्स रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। प्याज में ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है जिससे यह मधुमेह रोगियों के लिए उपयोगी होता है। दोस्तों, कच्चे प्याज का सेवन बालों के झड़ने को रोकने और बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए उपयोगी होता है। अब दोस्तों, बात कर लेते हैं प्याज खाने का सही समय क्या होता है। दोस्तों, आप सुबह के समय कच्चे प्याज को सलाद के रूप में नाश्ते में शामिल करें। यह पाचन को सुधार है और दिन की शुरुआत में ऊर्जा प्रदान करता है और प्याज का रस पीना भी एक अच्छा विकल्प है, खासकर अगर आप बालों और त्वचा के लिए इसके लाभ चाहते हैं। और दोस्तों, सबसे जरूरी बात, प्याज में नेचुरल ब्लड थिनिंग गुण होते हैं। अगर आप रक्त पतला करने वाली दवाएं ले रहे हैं तो प्याज का अधिक सेवन करने से पहले डॉक्टर से सलाह ले। दोस्तों, क्या आपको पता है कि प्याज हड्डियों को मजबूत करने के लिए भी जाने जाते हैं? डाइट में शामिल करने से हड्डियां मजबूत होने में मदद मिलती है। उम्र बढ़ते समय हड्डियों का कमजोर होना आम बात है, लेकिन आप बढ़ती उम्र में ही हड्डियों को मजबूत रख सकते हैं। कच्चे प्याज के सेवन से हड्डियों को खराब होने से बचाने में काफी मदद करती हैं और जोड़ों के दर्द का इलाज प्याज के रस को सरसों के तेल में मिलाकर जोड़ों पर मालिश करने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। माना जाता है कि इस नुस्खे को दो महीने तक लगातार आजमाया जाए तो बहुत फायदा होता है। प्याज के रस और नमक का मिश्रण मसूढ़ों की सूजन और दांत दर्द को कम करता है। इसके अलावा प्याज के बीजों को सिरका में पीसकर दांत खाज और खुजली में लगाने में भी शीघ्र आराम मिलता है। अगर आपको लंबे समय के लिए अपने आप को स्वस्थ रखना है तो आज ही अपनी डाइट में प्याज शामिल करें। प्याज में गुरुता नाम का तत्व पाया जाता है, जो एक तरह का एंटीऑक्सीडेंट भी है, जो आंखों में होने वाली बीमारियों से बचाव करने में मदद करता है। आंखों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए विटामिन ई बहुत जरूरी होता है, जो प्याज में पाया जाता है। प्याज की मदद से आंखों को स्वस्थ रखने के सबसे आसान तरीका है। प्याज की मदद से आंखों को स्वस्थ रखने का सबसे आसान तरीका है कि हर बार आप खाना बनाते समय आप ही प्याज काटें। प्याज काटने से आंखों में पानी आता है, जिससे आग साफ हो जाती है और स्वस्थ भी हो जाती है। दोस्तों, घर की रसोई में रखे प्याज आपके बालों को झड़ने से रोकने के लिए भी काफी महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। प्याज का रस आपकी त्वचा के लिए भी बहुत लाभकारी होता है। इसके लिए आप बालों पर प्याज का रस लगाएं और फिर शैम्पू से धो लें। सप्ताह में एक से दो बार ऐसा करने से बालों की जड़ों को मजबूती मिलती है। प्याज के रस की एक चम्मच में नारियल तेल की दो चम्मच मिलाएं। यदि आप चाहें तो इसमें एसेंशियल ऑयल की कुछ बूंदें भी मिला सकते हैं, जिससे प्याज की गंध कम हो जाती है। इस मिश्रण से सिर पर मसाज करें और मसाज के बाद इसे एक से दो घंटे तक रहने दें। बाद में इसे गुनगुने पानी से धो लें। इस उपाय को सप्ताह में एक या दो बार करने से बालों को मजबूती मिलती है और बालों का झड़ना बंद हो जाता है। बालों के झड़ने को रोकने के लिए प्याज का रस और प्याज का मास्क भी बहुत प्रभावी होता है। दो चम्मच प्याज के रस और एक चम्मच को मिलाकर बालों पर लगाने से बालों की जड़ों को गहराई से मजबूती मिलती है। इसे बालों पर 15 मिनट तक लगा रहने दें और फिर शैम्पू कर लें। इसका उपयोग सप्ताह में दो बार किया जा सकता है। तो आइए आपको बताते हैं, प्याज खाने का सही तरीका आपकी पसंद पर निर्भर करता है कि आप कच्चा प्याज पसंद करते हैं या पका हुआ। कच्चे प्याज में उच्च मात्रा में ऑर्गेनिक सल्फर होता है जो स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद है। प्याज की बाहरी परत में फ्लेवोनॉइड अधिक होता है जिसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, इसलिए प्याज काटते समय इस परत को कम से कम हटाएं ताकि इसके फायदेमंद गुण बरकरार रहें। वहीं पके हुए प्याज में फाइबर और कार्बन की मात्रा अधिक होती है जो पाचन तंत्र को बेहतर बनाने में मदद करता है और मस्तिष्क के विकास के लिए भी अच्छा है। यहां तक कि प्याज का अचार भी स्वास्थ्य के लिहाज से लाभकारी माना जाता है। मित्रों, उम्मीद करता हूं कि इस आयुर्वेदिक जानकारी से आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको यह जानकारी कैसी लगी। इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वे भी इस आयुर्वेदिक जानकारी का लाभ उठा सकें। बागेश्वर धाम बालाजी के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय बागेश्वर धाम, जय बालाजी महाराज अवश्य लिखें ताकि बागेश्वर धाम बालाजी की कृपा आप पर और हम पर बनी रहे। हमारे चैनल प्राचीन ज्ञान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप प्राचीन जानकारी का लाभ उठा सकें। यदि आप किसी भी बीमारी के आयुर्वेदिक उपचार की जानकारी चाहते हैं तो हमारी मेंबरशिप को ज्वाइन करें, जहां हम आपको सभी प्रकार की जानकारी उपलब्ध करवाते हैं। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।